तो चलो प्यारे बच्चे इस वाले क्वेश्चन को देखो, इसमें क्या कहा जा रहा है। एक वाई डी एस सी सेटअप है, उस सेटअप में हमें जो लैम्डा है वो यूज हो रहा है फाइव थाउजेंड, यहाँ पे लिख लेते हैं लैम्डा यूज करा फाइव थाउजेंड एंगस्ट्रॉन, ठीक ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। Distance between the slit small D I hope पढ़े होगे जीरो पॉइंट टू मिलीमीटर है, एंड कैपिटल डी यहाँ ऑलरेडी टू हंड्रेड यहाँ से सेंटीमीटर दिया हुआ है। Central maxima at x equal to zero, x equal to zero पे काउंट करना है मैक्सिमा, तो थर्ड मैक्सिमा कहाँ पे लोकेटेड होगा ये मुझे कैलकुलेट करना है। तो थर्ड मैक्सिमा लोकेशन निकालने के लिए आई होप कि आप बेसिक सेटअप पढ़े होगे। ये स्लिट एस वन है और ये स्लिट अपना एस टू है, ठीक है। और यहाँ से परपेंडिकुलर डिस्टेंस पर यहाँ पे एक स्क्रीन रखा हुआ है, तो मान लो यहाँ पर सेंट्रल मैक्सिमा बन रहा है, तो इसको मैं x इक्वल टू जीरो लूँगा, तो इसके ऊपर पॉइंट P है, यहाँ पे सुपर पोजीशन हुआ होगा, तो ये लाइट इधर से आई होगी और ये यहाँ पे आई होगी, तो ये डिस्टेंस कुछ y है, दिस डिस्टेंस इज y। तो अगर ये डिस्टेंस y है तो ये एक तो फार्मूला है, आपको डायरेक्ट तरीका है, डायरेक्ट y का मैक्सिमा का लोकेशन पता हो, नहीं तो आप आ, इस y की वैल्यू यहाँ पर x कह रहा है, नहीं तो आपको मैक्सिमा के लिए path difference delta x is equal to I hope पढ़े होगे, स्मॉल y और capital D divided by small d that must be equal to even multiple of lambda by two. तो general location of all maxima is equal to n lambda capital D divided by small d. अगर ये रिलेशन याद है तो डायरेक्ट निकाल लो, लेकिन बच्चे भूल जाते हैं, याद कहाँ रहता है यार, तो पाथ डिफरेंस से निकाल लो ना, ये पता होता है। तो यहाँ से तुम अब कुछ नहीं करना है, यहाँ से y की जो वैल्यू है वहाँ से x लिया है, तो n यहाँ पे इंटीजर है जिसकी वैल्यू जीरो वन टू थ्री और फोर फाइव अप टू इन्फिनिटी तक यहाँ से चलता चला जाएगा। तो ये जो थर्ड मैक्सिमा है, ये पे सेंट्रल मैक्सिमा है, ये जो है वो सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज है, तो ये सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज है और ये थर्ड मैक्सिमा ये है, ठीक ना, जो दोनों साइड बनेगा। तो यहाँ पर मैं n की वैल्यू थ्री रखूँगा, तो अगर मैं n की वैल्यू यहाँ थ्री रखूँगा और लैम्डा की वैल्यू फाइव थाउजेंड एंगस्ट्रॉन रखा, एंगस्ट्रॉन मतलब टेन की पावर माइनस टेन, और कैपिटल डी, कैपिटल डी जो है टू हंड्रेड सेंटीमीटर है, तो सेंटीमीटर है तो टेन की पावर माइनस टू मीटर, सब कुछ मीटर में, और जीरो पॉइंट टू मिलीमीटर है तो टेन की पावर माइनस थ्री मीटर, कुछ नहीं है, यही अपना सोल्यूशन दे देगा। तो ये दो जीरो से ये ख़त्म हो गया और ये ऊपर गया, ये आ जाएगा फिफ्टीन और इंटू टेन की पावर ये माइनस सेवन और ये ऊपर गया तो टेन की पावर थ्री और ये इससे ख़त्म हो गया टू से टू, तो नीचे बचा जीरो पॉइंट वन, ठीक है। तो यह आ जाएगा फिफ्टीन इंटू टेन की पावर माइनस यहाँ से फोर और दस से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दोगे तो नीचे पॉइंट हट जाएगा, तो यह आ जाएगा फिफ्टीन इंटू टेन की पावर माइनस थ्री मीटर, ठीक ना। और अगर ये मीटर में है तो दस से और ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये आ जाएगा 1.5 पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर माइनस टू मीटर, ठीक ना, मतलब 1.5 सेंटीमीटर, ठीक ना, जो कि सोल्यूशन सेंटीमीटर में दिया है तो 1.5 सेंटीमीटर मतलब बी ऑप्शन सही हो गया। आई होप कि आपको मज़ा आ गया होगा। Thank you.